C++ programming सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को सब्सक्राइब करें।
C++ programming में हमारा टॉपिक रहेगा आज switch statement. Switch statement क्या होता है, इसको कहाँ यूज़ करते हैं, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब इसका एक प्रोग्राम भी हम आपको बना के दिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसे क्यों यूज़ करते हैं, कहाँ यूज़ करते हैं, आपको वो पता होना चाहिए। Switch statement is nothing but multiple choice selection statement. It means when we want to select any one case out of multiple cases, then we should use switch statement, ठीक है। जब आपके पास बहुत सारे चॉइस है, ठीक है, बहुत सारे ऑप्शंस है और उन बहुत सारे सिलेक्शन ऑप्शंस में आपको कोई एक ऑप्शन को पिक करना है, तब आप यूज़ करेंगे switch statement. रियल एग्जांपल, अगर आप मल्टीपल चॉइस का कोई भी एग्ज़ाम देने जाते हैं, मान लीजिए गवर्नमेंट एग्ज़ाम ही आप देने जा रहे हैं, तो आप देखिएगा हर एक क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शंस होता है, ए बी सी डी। तो आपको अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर सेलेक्ट करना होता है। तो वहाँ पे switch statement का ही कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है, जो भी ऑनलाइन एग्ज़ाम आप देते हैं। सिंटैक्स देखो, यहाँ पे आपको लिखना है switch, switch statement का प्रोग्राम बनाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपका एक्सप्रेशन होगा, ठीक है। इस एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग ही ये केस एग्जीक्यूट करेंगे। तो यहाँ पे आप केस क्रिएट कर सकते हैं, जैसे केस वन, केस वन में आपका कुछ कोड रहेगा, लॉजिक रहेगा, उसके बाद ब्रेक। केस टू, यहाँ पे भी कुछ कोड रहेगा, उसके बाद ब्रेक। ब्रेक मतलब ये केस टू एग्जीक्यूट होने के बाद ब्रेक हो जाएगा, दूसरा केस रन नहीं करेगा। इसी तरह बहुत सारे केसेस हो सकते हैं यहाँ पे, एन नंबर ऑफ केसेस, ठीक है। और लास्ट में एक डिफ़ॉल्ट रहेगा। अगर मान लीजिए ये जितना भी ऊपर का केस है ये कोई भी एग्जीक्यूट नहीं किया, तब ये डिफ़ॉल्ट रन करेगा और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट रहेगा जो कि एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ पे मान लीजिए एक्सप्रेशन में हम वैल्यू पास करेंगे वन, तो ये केस वन को रन करेगा। अगर यहाँ पे वैल्यू पास करेंगे हम क्या टू, तो ये केस टू को रन करेगा। इस तरीके से ये काम करता है। तो अभी चलो हम क्या कर रहे हैं, एक सिंपल सा प्रोग्राम बना रहे हैं इसी switch statement का, जिसमें हम आपको प्रैक्टिकली शो करेंगे कि ये कैसे काम करता है।
प्रोग्राम में हम कैलकुलेटर सिस्टम का जो रिक्वायरमेंट होता है उसको देखेंगे कि कैसे करेंगे हम। अगर कैलकुलेटर में हमें कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना होता है तो हमें वैल्यू देना पड़ता है, फिर ऑपरेटर, उसके बाद अगेन वैल्यू, फिर रिजल्ट आता है, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे यहाँ पे switch में, सबसे पहले switch का जो एक्सप्रेशन सिंटैक्स होता है वो लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्सप्रेशनल वैल्यू पास करते हैं। ये switch का सिंटैक्स हो गया। तो अभी आप ये जो वैल्यू हम पास करेंगे, देख रहे हैं एक्सप्रेशनल वैल्यू, उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, वेरिएबल हमारे पास होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल रख लेते हैं एक वैल्यू नाम का, ठीक है। और इसी वैल्यू में हम वैल्यू इनपुट करेंगे, तो इनपुट करने के लिए सीन यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक मैसेज पास कर दे रहे हैं, एंटर Your value, ठीक है। या फिर ऐसे करते हैं यहाँ पे what you want, यहाँ पे हमारा ऑपरेटर का वैल्यू आएगा, ठीक है। तो सीन में क्या करेंगे, वैल्यू इनपुट ले लेंगे और इसी एक्सप्रेशन को पास कर देंगे यहाँ पे वैल्यू के लिए। तो अभी मान लो हम कुछ भी ऑपरेशनल वैल्यू इनपुट करेंगे तो वो आएगा एक्सप्रेशन के लिए, लेकिन अभी हमारे पास फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर ऐसा भी रिक्वायरमेंट होना चाहिए, वो नहीं है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर इनपुट करेंगे, तो यहाँ पे मैसेज पास कर देंगे हम, ठीक है, एंटर फर्स्ट नंबर। उसके बाद हम सीन में क्या करेंगे, फर्स्ट नंबर को इनपुट कर लेंगे नम वन में, ठीक है। और इसी तरीके से हम सेकंड नंबर भी इनपुट करेंगे इस वैल्यू के बाद, और इसको नम टू में इनपुट करेंगे और ये होगा हमारा सेकंड नंबर। और इन सभी को यहाँ पे हम बना लेते हैं नम वन एक variable, num two second variable, ठीक है। अब आते हैं switch में। सबसे पहले यहाँ पे केस बनाएंगे हम एक प्लस के लिए, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ऐड होगा, तो सी आउट में लिख देंगे हम, यहाँ पे मैसेज भी दे देंगे एडिशन। उसके बाद नम वन को ऐड कर देंगे हम नम टू के साथ और लगा देंगे ब्रेक। इसी तरीके से आप सभी ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं और जितने भी होते हैं, सब्ट्रैक्शन आपको करना है तो माइनस कर दो, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन लिख दो, यहाँ पे भी माइनस परफॉर्म कर दो आप, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन के लिए मल्टीप्लिकेशन दे दो, यहाँ पे मैसेज को चेंज कर दो, ठीक है। हमारा प्रॉपर कैलकुलेटर काम कैसे करता है उसी के ऊपर ये प्रोग्राम रहेगा, ठीक है। फिर ये हो जाएगा अपना डिवीज़न, डिवीज़न और इसको क्या कर दो, डिवाइड कर दो। एक और होता है रिमाइंडर, ठीक है। तो रिमाइंडर इस तरीके से यहाँ पे रिमाइंडर, और इसको भी क्या कर दो, रिमाइंडर ऑपरेटर यूज़ कर लो यहाँ पे। और मान लो इन सभी के अलावा कुछ अलग वैल्यू हम इनपुट कर देते हैं, कुछ उल्टा पुल्टा वैल्यू, तो उसके लिए अपने पास रहेगा डिफ़ॉल्ट। ये सबसे एंड में रन करेगा अगर हम addition, subtraction, multiplication, division, remainder इन सभी के अलावा कुछ और अगर इनपुट करेंगे तो वो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे इनवैलिड चॉइस, ठीक है, ऐसा कुछ मैसेज दे देते हैं हम।
तो ये प्रोग्राम रेडी है, इसको रन करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ये परफॉर्म हो रहा कि नहीं। तो फर्स्ट नंबर बोल रहा forty five four hundred fifty three, second number से पहले मान लो मुझे ऐड करना है, मैंने ऐड किया, सेकंड नंबर मुझे इसमें वैल्यू ऐड करना है इतना, तो यहाँ पे देखो एडिशन आ गया। ठीक है, कैलकुलेटर ऐसे ही काम करता है, पहले नंबर दो फिर अपना ऑपरेटर दो, आपको क्या करना है, हमें ऐड करना है, फिर सेकंड नंबर, फिर अपना रिजल्ट। तो ये सही काम कर रहा। तो ये कैसे काम कर रहा हम आपको ड्राई रन कर देते हैं, लेकिन उससे पहले और भी कुछ वैल्यू इनपुट करके देख लेते हैं। आ, जैसे मान के चलो थर्टी फोर, उसके बाद मुझे क्या करना, माइनस करना है फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे देखो माइनस इलेवन आ गया, मतलब ये सही काम कर रहा। और इसी तरह मल्टीप्लिकेशन का भी चेक कर लेते हैं हम, एक नंबर दे देते हैं थर्टी फोर, उसके बाद मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको हम टेन से, तो थ्री फोर्टी सही है। और रिमाइंडर का देख लेते हैं हम, ठीक है, मान लो थर्टी फोर है, इसको हम कर देते हैं टू से डिवाइड, सॉरी यहाँ पे हम गलत ऑपरेशन परफॉर्म कर दिए हैं, ठीक है, इसीलिए देखो इनवैलिड चॉइस आ गया, क्योंकि यहाँ पे देखो हम टू द प्रेस कर दिया, ठीक है, टू प्रेस कर दिए मतलब यहाँ पे टू नाम का कोई केस हमने बनाया ही नहीं है, हमने एडिशन के लिए, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, रिमाइंडर के लिए बनाया, टू के लिए नहीं बनाया, इसीलिए वो डिफ़ॉल्ट में चला गया और इनवैलिड चॉइस बोल रहा, मतलब ये भी सही काम कर रहा। अगर मान लो मुझे रिमाइंडर चाहिए ना, मैं 56 दे देता हूँ, यहाँ पे रिमाइंडर चाहिए मुझे, तो ये रहा रिमाइंडर, और इसको अगर हम कर देंगे फोर से डिवाइड तो रिमाइंडर क्या आएगा, ज़ीरो, सही काम कर रहा। तो अभी चलो हम इसको ड्राई रन करते हैं, ये रिमाइंडर से ही ड्राई रन कर देते, काम कैसे कर रहा। सबसे पहले फर्स्ट नंबर में वैल्यू रिमाइंडर के लिए हम नम वन में इनपुट किए थे क्या, 56। फिर हमारा ऑपरेशन क्या था, वैल्यू का वैल्यू था हमारा रिमाइंडर, ठीक है। सेकंड नंबर में हम इनपुट किए थे नम टू के लिए फोर। तो अभी यहाँ पे स्विच में वैल्यू आ रहा, स्विच में वैल्यू क्या है, वैल्यू है हमारा ये रिमाइंडर, ठीक है। तो यहाँ पे स्विच में आ रहा है एक्सप्रेशन के लिए रिमाइंडर। तो ये जो रिमाइंडर है क्या एडिशन के साथ इक्वल है, नहीं। फिर क्या वो माइनस के साथ इक्वल है, नहीं। मल्टीप्लिकेशन के साथ इक्वल है, नहीं। डिवीज़न के साथ इक्वल है, नहीं। ये रिमाइंडर देखो यहाँ पे इक्वल हो गया, जैसे ही यहाँ पे इक्वल हो गया, नंबर वन फर्स्ट वाला नंबर जो हम इनपुट किए थे, फर्स्ट वाला नंबर है हमारा देखो 56, सेकंड नंबर है 4। तो अगर हम यहाँ पे देखो 56 को रिमाइंडर करेंगे 4 से, तो वैल्यू क्या मिलेगा, ज़ीरो। और वो ज़ीरो ही हमें क्या हुआ यहाँ पे सी आउट में लगातार प्रिंट भी कर रहे हैं, तो प्रिंट भी हो गया क्या, ज़ीरो। आप रिजल्ट यहाँ पे देख लो, आ, हमने शायद आउटपुट स्क्रीन को क्लोज़ कर दिया था, ठीक है, कोई बात नहीं, आपने रिज़ल्ट देखा था ज़ीरो आया था। तो इस तरीके से हमारा ये switch statement का प्रोग्राम काम कर रहा है। आप एक बात का ध्यान रखिएगा, switch statement में यहाँ पे सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही पास कर सकते हैं आप एक्सप्रेशन के लिए। अभी आप कहेंगे हम तो ऑपरेटर पास कर रहे हैं, अगर मान लो हम यहाँ पे इसका वैल्यू रखते हैं प्लस, ठीक है, ठीक है, अगर ये प्लस रखेंगे तो ये प्लस का एक आस्की वैल्यू होता है, इंटीजर नंबर क्या होता है वो 43, ठीक है। तो आस्की वैल्यू प्लस ऑपरेटर का आस्की वैल्यू 43 यहाँ से पास हो रहा है इंटीजर के फॉर्म में। उसके बाद ये 43 इसके साथ इक्वल होगा क्योंकि ये प्लस का ही वैल्यू है, तो जब इक्वल हो जाएगा तो एडिशन चल जाएगा, ठीक है। तो अगर प्रोग्राम समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।